Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर ACCOUNTING RATIO, जिसको हम T.S.GREWAL टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं। अब तक इसके वन टू सेवन क्वेश्चन हो चुके हैं, आज एट्थ क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा हुआ है Working Capital दे रखी है आपको 9 लाख, टोटल डेट दे रखे हैं 19,50,000, उसके बाद Long-Term Debts दे रखे हैं 15 लाख। Calculate Current Ratio, हमें Current Ratio फाइंड आउट करना है। देखो Current Ratio का फार्मूला तो ये रहा, Current Assets upon Current Liability, यानी कि हमें Current Assets की नीड है और करंट लायबिलिटी की, और इस क्वेश्चन में दोनों नहीं दे रखी, ना तो Current Assets दे रखी ना करंट लायबिलिटी दे रखी। ये हमने वर्किंग में बैलेंस शीट बना रखी है, ये बैलेंस शीट याद रख लो, ये आपको कंपनी की बैलेंस शीट में भी है। मेजर हेड याद रख लो, जो मेजर हेड आपको बता रखी है। लायबिलिटी साइड के तीन दिखते हैं, याद रख लो, share holder fund, non current liability और प्लस करंट लायबिलिटी, तीनों को ऐड कर दो तो टोटल लायबिलिटी बनती है। और टोटल लायबिलिटी किसके इक्वल होगी, Total Assets. उधर भी तीन ही आइटम है, नॉन Current Assets है जिसको फिक्स असेट्स बोलते हैं, plus non current investment plus current liability. इससे हमें क्या है, खुद ही फार्मूले जनरेट हो जाएंगे। Working Capital याद रख लो किसको बोलते हैं, Current Assets minus current liability. अब चलते हैं, देखो क्वेश्चन में टोटल डेट दे रखे हैं। देखो डेट का मतलब होता है जो आपने रीपे करना है, चाहे वो करंट है चाहे नॉन करंट है, इन दोनों को मिला दे तो क्या बोलते हैं, टोटल डेट। याद रहेगा, यानी कि non current liability plus current liability. ये देखो ये लिख दिया मैंने। अब यहां इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो क्वेश्चन में गिवन क्या है आपको, एक तो Working Capital गिवन है, लिख लो जो आपको दे रखी है पहले, कितनी दे रखी है Working Capital, 9 लाख रुपी। इसके अलावा आपको और क्या दे रखा है वो भी लिख लो। टोटल डेट दे रखी है, टोटल डेट कितने दे रखे हैं वो भी लिख लो। टोटल डेट हमें दे रखे हैं 19,50,000, यानी कि इसमें करंट भी इन्वॉल्व है और नॉन करंट भी इन्वॉल्व है। उसके बाद आपको Long-Term Debts दे रखे हैं 15 लाख, वो भी लिख लो, यानी कि long term debt, long term debt का मतलब non current liability, long term debt लिख दो। कितना दे रखा है आपको, ये दे रखा है क्वेश्चन के अंदर हमें 15 लाख। चलो जी, अब हमें ये तीन चीजें गिवन है क्वेश्चन में, याद रख लो। क्या फाइंड आउट करना है, पहले तो Current Assets निकालनी है और करंट लायबिलिटी। देखो Working Capital का फार्मूला है Current Assets minus current liability, ये रहा, ये लिखा हुआ, लेकिन अभी अप्लाई नहीं होगा क्योंकि क्वेश्चन में ना तो Current Assets और ना करंट लायबिलिटी, तो इक्वेशन में हमें एक ही चीज मिसिंग होगी तभी निकल सकती है। तो हम इससे देखो टोटल डेट से निकाल लाएंगे करंट लायबिलिटी। टोटल डेट का फार्मूला क्या बताया, ये रहा, लिख लो टोटल डेट किसके इक्वल है। टोटल डेट आपका इक्वल है करंट नॉन करंट लायबिलिटी, इन दोनों को टोटल डेट बोलते हैं, याद रख लेना। टोटल डेट यानी कि नॉन करंट लायबिलिटी और प्लस करंट लायबिलिटी। अब पुट कर दो इसको, कितना दे रखा है टोटल डेट वो लिखो, ये दे रखा है 19,50,000, लिखो 19,50,000। नॉन करंट लायबिलिटी कितनी दे रखी है, जिसको नॉन करंट बोलते हैं उसी को Long-Term Debts बोलते हैं, और ये करंट लायबिलिटी है कितनी है 15 लाख। अब आपकी करंट लायबिलिटी आ गई, देखो क्लियर है? एक चीज तो मिल गई, इससे Current Assets आ जाएगी। पहले तो करंट लायबिलिटी फाइंड आउट करो, इसको उधर ले जाओगे तो माइनस का साइन हो जाएगा, तो करंट लायबिलिटी तो आपकी आ गई नाइनटीन लाख फिफ्टी और माइनस कर दो फिफ्टीन लाख, कितनी आ गई याद करो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये क्या चीज आ गई याद करो, करंट लायबिलिटी आ गई आपकी। क्लियर है? अब हमें क्या चाहिए, Current Assets चाहिए, क्योंकि करंट लायबिलिटी तो मिल गई, Current Assets और चाहिए। कैसे निकलेगी, Working Capital का फॉर्मूला लगा दो। Working Capital का फॉर्मूला क्या है, current assets minus current liability. अच्छा, ये जो मैं एब्रीवेशन लिख रहा हूं, आपने एब्रीवेशन नहीं लिखनी, आपने पूरा लिखना इसको। देखो Working Capital गिवन है और करंट लायबिलिटी पता चल गई तो Current Assets आ जाएगी। Working Capital कितनी दे रखी है, नाइन लाख, लिख दो Working Capital तो नाइन लाख, ये लिख दी Working Capital. Current Assets पता नहीं निकल जाएगी, करंट लायबिलिटी अभी अभी फाइंड आउट कर ली फोर लाख फिफ्टी। अच्छा, ये इधर माइनस है तो उधर जाएगा तो प्लस का साइन हो जाएगा, Current Assets भी आ गई आपकी नाइन लाख लिखो और इसको प्लस कर दो इसमें फोर लाख फिफ्टी। क्लियर हो गया? अब आपके पास दोनों चीजें आ गई, आपको Current Assets भी पता चल गई और करंट लायबिलिटी भी। ये तो Current Assets आ गई और वो करंट लायबिलिटी अब फार्मूले में पुट कर दो। क्या दे रखी है Current Assets, ये रही थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये लो थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड और इसको डिवाइड करो, करंट लायबिलिटी कितनी है फोर लाख फिफ्टी, करोगे तो ये थ्री इज टू वन आ जाएगा। यही आपका आंसर था। क्लियर है? ऐसे करना था, ये काफी आसान है, याद रख लो, बस बैलेंस शीट याद रख लो, तीन आइटम लायबिलिटी की और तीन आइटम असेट्स की, उसी से फार्मूले बनते चले जाएंगे। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, नाइन्थ नाइन्थ क्वेश्चन को रीड करता हूं। देखो Current Assets गिवन है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड और Working Capital गिवन है टू लाख फिफ्टी। कहता है Calculate Current Ratio, तो इजी क्वेश्चन है। आपको क्या क्या दे रखा है देखो, एक तो Current Assets और एक Working Capital, लिख लो जो जो चीज दे रखी है। Current Assets आपके सामने है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, लिख दो, और Working Capital भी आपको दे रखी है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर है? क्या चीज निकाल लाएंगे हम, करंट लायबिलिटी कैसे निकलती है, ये वाला फार्मूला। Working Capital किसके इक्वल है याद रख लो, वो current assets minus current liability, put कर दो यहां पर। Working Capital is equal to current assets minus current liability. बहुत इजी क्वेश्चन है ये, जो चीज गिवन है, अब ये इक्वेशन बन गई है, जो चीज गिवन है वो पुट कर दो। Working Capital आपको दे रखी है टू लाख फिफ्टी, लिख दो टू फिफ्टी, और Current Assets दे रखी है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, लिखो, माइनस करो करंट लायबिलिटी। ये इक्वेशन बन गई, इक्वेशन को सॉल्व कर लो। ये देखो करंट लायबिलिटी माइनस में, इसको इधर ले जाओ तो करंट लायबिलिटी तो आपकी प्लस में आ गई, ये एज इट इज रहने दो, और 250 को इधर ले जाओ, कितना बन गया टू लाख फिफ्टी। क्या आ गया ये आपका करंट लायबिलिटी आ गई कितनी, फाइव लाख रुपी। क्लियर हो गया? अब इसको पुट करो, आपके पास करंट लायबिलिटी आ गई और Current Assets तो गिवन ही थी, पुट कर देंगे। अब इसको इस फार्मूले में पुट कर दो, कितना बन गया है तो बहुत ईजी था, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड और डिवाइडेड बाई फाइव लाख, ये लो Current Assets तो दे रखी है यानी सेवन फिफ्टी, पुट कर दो और करंट लायबिलिटी फाइंड आउट हो गई। कितना आ जाएगा करोगे तो one point five is to one. कैसे आया वो भी समझ लो, किसी को ना समझ आए तो।
लास्ट में वन बनाना हमेशा याद रख लेना, कैसे बनता है वो। पहले तो जीरो कैंसिल कर दिया करो, चारों जीरो कैंसिल होगी, कितना बच गया सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टी। अब लास्ट वाले को वन, इसको भी फिफ्टी से डिवाइड करो, उसको भी फिफ्टी से करोगे तो ये one point five is to one, ये आंसर आ गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं टेंथ, रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है a company had current assets of rupee four lakh fifty thousand, जरा ध्यान से देखना, and current liability of rupee two lakh. हमें ये फोर लाख फिफ्टी और टू लाख रुपी दे रखे हैं। कहता है afterwards it's purchases goods for rupee thirty thousand on credit, हमने थर्टी थाउजेंड की गुड्स क्रेडिट में परचेज करी। कहता है calculate current ratio after the purchases, purchases के बाद का बताना है। Current Assets लिख लो जितनी आपको दे रखी है, Current Assets दे रखी है फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड और फोर परचेज है, ये ध्यान रख लेना, ये परचेज से पहले की है, परचेज के बाद तो Current Assets नहीं बनेगी। करंट लाइबिलिटी की बात करो, करंट लाइबिलिटी आपको दे रखी है टू लाख, वो भी लिख लो यहाँ करंट लाइबिलिटी रखी है टू लाख रुपी, और इसके आगे भी लिख लो ये क्या चीज है, ये भी बिफोर परचेज है, अच्छी तरह से नोट करो इसे, यानी कि परचेज करने से पहले की है ये। क्वेश्चन में लिखा है कि थर्टी थाउजेंड की गुड्स परचेज कर ली on credit, ये भी लिखा हुआ है। तो क्या चीज फर्क पड़ता है, हमने गुड्स परचेज करी, देखो ये ये क्वेश्चन में लिखी हुई है कि गुड्स परचेज हुई, कितने की परचेज हुई है आपकी थर्टी थाउजेंड, क्लियर मेंशन है on credit, ये भी याद रख लो। और हमसे कहता है आफ्टर परचेज जो है Current Ratio बताओ, ये Current Assets कौन सी है बिफोर परचेजिंग, तो आफ्टर परचेज होने के बाद कितनी Current Assets आएगी, चेंज हो जाएगी, याद रखना। अच्छा ये दोनों Current Assets करंट लाइबिलिटी कौन सी है, बिफोर परचेजिंग, परचेज करने के बाद तो चेंज होगी। अच्छा क्या चेंज होगी वो भी सुन लो। जब आपने क्रेडिट में परचेज करी है तो स्टॉक तो बढ़ गया, तो Current Assets इंक्रीज होगी थर्टी थाउजेंड से, तो चेंज होगी, Current Assets इंक्रीज हो जाएगी। करंट लाइबिलिटी भी इंक्रीज होगी क्योंकि क्रेडिट पे परचेज है तो मोर पेमेंट करनी है, तो अब वो वाली Current Assets निकाल लो जो आफ्टर परचेज है। या लिखो Current Assets, ब्रैकेट में कर दो आफ्टर परचेजेज, आ रही है Current Assets, देखो ये दे रखी फोर लाख फिफ्टी तो दे रखी थी, इसमें प्लस कर दो थर्टी थाउजेंड की जो आपने परचेज करी, तो आपकी Current Assets कितनी आ गई फोर लाख एट्टी। अच्छी तरह से नोट करो ये, ये तो बन गई आपकी न्यू जो Current Assets आ गई आफ्टर परचेजिंग। ऐसे ही करंट लाइबिलिटी निकाल लो, वो कितनी दे रखी है, इसमें भी ब्रैकेट में करो आफ्टर परचेजेज, ये दे रखी करंट लाइबिलिटी ट्वेल्व लाख जो कि बिफोर परचेज थी, ध्यान रख लेना, परचेज करने के बाद इंक्रीज होगी, कितनी बन गई टू लाख थर्टी थाउजेंड, लिख लो टू लाख थर्टी, यानी कि हमें दोनों चीजें अब पता चल गई। अब ये दोनों इसमें पुट कर दो, ये लिख दो यहाँ कितनी पता चल गई, एक तो फोर लाख एट्टी, लिखो फोर लाख एट्टी, ये रहा, और इसको डिवाइड करो, कितना आया? टू लैख थर्टी। अब इस रेशियो को फाइंड आउट करो। देखो यदि ब्रेक करें तो जीरो से तो जीरो कैंसिल हो गई, forty eight is to twenty three है, उसको रैशनलाइज कर दो, ट्वेंटी थ्री से डिवाइड कर दो, करोगे तो two point zero nine is to one, इसको सॉल्व कर लेना आप, ये आंसर आ जाएगा। कैसे करा वो दोबारा समझाता हूँ। पहले जीरो से जीरो कैंसिल हो गई तो बच कितना जाएगा, forty eight divided by twenty three. अब हमें बेस डिनोमिनेटर को हमेशा वन बनाना है, याद रख लो। डिनोमिनेटर का मतलब ट्वेंटी थ्री, सेम नंबर से इसको डिवाइड कर दो, सेम नंबर से इसको डिवाइड करो तो two point zero nine is to one आ जाएगा। यानी कि जितनी हमारे पास Current Liability है उससे जो है टू पॉइंट जीरो नाइन जो है मल्टीपल करके असेट्स आ रही है। ये फेवरेबल है बिजनेस के लिए। अब एक और क्वेश्चन करते हैं इलेवंथ, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है current liability of a company one rupee one lakh seventy five thousand. Company की Current Liability बता रखी है one lakh seventy five thousand and its current ratio was two is to one. ये बता रखा है कि Current Ratio हमारा टू इज टू वन था और Current Liability one lakh seventy five thousand थी। कहता है it paid rupee thirty thousand to a creditor, हमने क्रेडिटर को पेमेंट करी। Calculate Current Ratio बताना है आफ्टर पेमेंट, यानी कि न्यू Current Asset चाहिए आपको और न्यू ही Current Liability चाहिए। पहले जो गिवन है वो पुट करो। देखो ये तो Current Ratio का फार्मूला लगा दो। अब जो जो चीज आपके पास गिवन है पहले वो निकाल लो। आपके पास देखो Current Liability दे रखी है, लिख लो Current Liability कितनी दे रखी है, Current Liability one lakh seventy five thousand, लिखो वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। और ये भी ध्यान रख लेना ये पुरानी है, यानी कि बिफोर पेमेंट है। मैं लिख भी देता हूं आपको, ये रहा। हमें तो आफ्टर पेमेंट बतानी है कि आफ्टर पेमेंट Current Ratio कितना आया। कैसे पता चला है? बिफोर पेमेंट है, क्लियर मेंशन है। Current liability of the firm one rupee one lakh seventy five and current ratio was two is to one. Past की बात कर रखे है, पुरानी। कहता है थर्टी थाउजेंड की पेमेंट के बाद जो आएगा उसका Current Ratio बताओ। तो कैसे पता चलता है? Current Ratio भी लिख लो यहाँ पर कितना दे रखा है आपको, ये रहा Current Ratio आपको दे रखा है, ये भी ओल्ड दे रखा है, नहीं कि बिफोर पेमेंट है, कितना है टू इज टू वन, ये लिख लो। पहले तो इससे Current Assets फाइंड आउट कर लो, कैसे फाइंड आउट हो जाएगी वो बताता हूं आपको। देखो Current Ratio का फार्मूला लगाओ, क्या था? Current assets upon current liability put कर दो। Current ratio two is to one दे रखा है, लिखो। Current Assets दे नहीं रखी, छोड़ दो। Current Liability आपको दे रखी है वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। करोगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो आपकी Current Assets आ गई one lakh seventy five thousand, cross multiplication कर दो, कितनी आ गई थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। ध्यान रख लेना ये पास्ट की है, बिफोर पेमेंट है। बिफोर पेमेंट का मतलब पेमेंट से पहले की। हमें चाहिए current assets after the payment, जो थर्टी थाउजेंड हमने क्रेडिटर को पेड करे तो माइनस करेंगे इसमें से। लिखते हैं अब यहाँ यहाँ एक तरीके से ऐसे लिख लो न्यू Current Assets, यानी कि न्यू का मतलब आफ्टर पेमेंट, ऐसे लिख लो। तो निकली है वो बिफोर थी, याद रख लो कितनी है थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। पेमेंट करोगे क्रेडिटर को, लिखा हुआ है कि थर्टी थाउजेंड की पेमेंट कर दी हमने, माइनस करो इसमें से थर्टी थाउजेंड, तो ये जो चीज आ जाएगी थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये आपकी न्यू करंट क्या चीज आ गई असेट्स जो पुट हो जाएगी यहाँ।
अब ऐसे ही न्यू Current Liability निकाल लो, वो भी चेंज होगी, क्योंकि ये जो लाइबिलिटी है तो बिफोर पेमेंट है, पेमेंट देने के बाद क्या हुई होगी, ये कम हुई होगी, तो माइनस कर दो, यहाँ लिख दो न्यू Current Liability और ब्रैकेट में इसमें भी लिख लो आफ्टर पेमेंट। इतनी दे रखी है 1,75,000, इसमें से माइनस करो 30,000, करोगे तो one lakh forty four five thousand आ जाएगा। ये आपकी क्या चीज आ गई, न्यू Current Liability आ गई, जिसकी जरूरत है after the payment of creditor. अब ये, ये जो है आप फार्मूले में पुट कर दो, हमें Current Ratio ही तो बताना था, लिख दो यहाँ Current Ratio का formula, current assets upon current liability है, कितनी आई थ्री लाख ट्वेंटी, लिखो थ्री लाख ट्वेंटी, और ये कितनी आई वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, कर दो, करोगे तो two point two one is to one आ जाएगा। ये रेशियो आ गया हमारा, ये आंसर था क्वेश्चन में। अब कैसे करते हैं ये भी ध्यान रख लो, किसी को ये ना निकालना आ रहा हो तो पहले देखो इसको छोटा बनाया करो, जीरो तीन जीरो ऊपर दिख रही है, तीन जीरो नीचे, कैंसिल हो गई, कितना बच गया three twenty divided by one forty five. अब हमें लास्ट वाले को वन बनाना है, तो जितना इससे डिवाइड करेंगे उतना ही ऊपर वाले नंबर को डिवाइड कर दो वन फोर्टी फाइव से, ये तो वन बन गया, और three twenty divided by one forty five करोगे तो टू पॉइंट टू वन, ये हमारा आंसर आ गया। यही तो निकालना था हमें, क्लियर हो गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं ट्वेल्थ, अच्छे क्वेश्चनों में से बड़े ध्यान से करेंगे इस क्वेश्चन को। लिखा है ratio of current assets rupee three lakh, three lakh की Current Assets दे रखी है, to current liability rupee two lakh, और Current Liability भी दे रखी है two lakh is one point five is to one, यानी कि रेशियो बता रखा है आपको one point five is to one ratio है हमारे पास। उसके बाद the accountant of the firm is interested in maintaining a ratio of two is to one. हमारा जो अकाउंटेंट है वो किस चीज में इंटरेस्ट रखता है कि हमारा रेशियो टू इज टू वन हो जाए। By paying off a part of current liability, हम किसी लाइबिलिटी के एक पार्ट को पे कर दें जिससे हमारा रेशियो क्या हो जाए, टू इज टू वन हो जाए। Compute amount of the current liability, हमें वो अमाउंट फाइंड आउट करना है that should be paid off so that the current ratio at the level of two is to one may be maintain, जिससे कि हमारा रेशियो क्या हो जाए टू इज टू वन। अच्छा, टू इज टू वन जो रेशियो है वो आइडियल रेशियो है, इसलिए अकाउंटेंट इस चीज में इंटरेस्टेड है कि हम किसी लाइबिलिटी के पार्ट को पे कर दें जिससे कि हमारा रेशियो क्या हो जाए टू इज टू वन हो। अभी वो रेशियो जो चल रहा है one point five is to one है। ये चीजें आपको क्वेश्चन में गिवन है। ये देखो इस फर्म का ये रेशियो आइडियल नहीं है, याद रख लो। आइडियल रेशियो क्या है, आइडियल रेशियो है टू इज टू वन। यदि किसी फर्म का two is to one ratio आ रहा है तो वो फर्म अच्छी मानी जाएगी अपनी शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पोजीशन के लिए। तो इसी कंपनी का अकाउंटेंट इस चीज में इंटरेस्टेड है कि लाइबिलिटी के कुछ पार्ट को पेड कर दिया जाए जिससे हमारा रेशियो क्या बन जाए टू इज टू वन। कैसे करते हैं, उसको एक्स मानते हैं जितनी हमने उसको पेमेंट करी। लेट करो यहां पर, let the amount of current liability to be paid equal to X मान लो।
इसको हमने एक्स एज्यूम कर लिया। अब वो किस चीज में इंटरेस्टेड है नोट करो। वो कहता है जिससे हमारा रेशियो क्या हो जाए, टू इज टू वन हो। अच्छा, जब हम लायबिलिटी को एक्स मान रहे हैं कि हम पे करेंगे तो हमारी ये चीज भी डिक्रीज होगी एक्स से और ये चीज भी डिक्रीज होगी, और किसके इक्वल आ जाएगी, टू इज टू वन। लिखो अब वो क्या है, टू इज टू वन दे रखा है क्वेश्चन में कि हम किस चीज में इंटरेस्टेड है अपने रेशियो को टू इज टू वन बनाने में। लिखो टू अपॉन वन किसके इक्वल होगा ये, current assets upon current liability के। Current Assets तो ये दे रखी है थ्री लाख, लिख लो थ्री लाख, और Current Liability दे रखी है टू लाख। इसमें से क्या माइनस करो कि हमने लाइबिलिटी को पे ऑफ कर दिया। कितना एज्यूम करा हमने, एक्स एज्यूम करा, तो माइनस करेंगे। अच्छा, जब हम माइनस करेंगे तो कैश में पे करा तो हमारी Current Assets भी डिक्रीज होगी, तो ये भी माइनस होगा फिर उतने ही अमाउंट से जितना अमाउंट पेड करा। कितना अमाउंट पेड मान रखा है, एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालना, उससे पता लग जाएगा कितना अमाउंट पेड करा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हो तो ये तो थ्री लाख हो गया और माइनस एक्स हो गया। ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये तो वन से मल्टीप्लाई है तो सेम नंबर आएगा। जब टू को इससे करेंगे तो ये तो फोर लाख बन गया, लिख लो फोर। अच्छा, ये टू इससे भी होगा तो टू एक्स आ गया। क्लियर हो गया। अब इक्वेशन सॉल्व कर लो। ये एक्स को तो उधर ले जाओ, यहाँ पहले से ही एक्स का साइन दिख रहा है, ये रहा, और प्लस आ जाएगा टू एक्स। ये फोर लाख है इट इज, और थ्री लाख को जब आप इक्वल टू के अपोजिट करोगे तो माइनस में आ जाएगा, ये रहा थ्री लाख। क्लियर है। अब ये सॉल्व हो गया। ये माइनस एक्स है, टू एक्स है, तो कितना बच गया, खाली एक्स। कितना आ गया, ये रहा वन लाख। यही तो आंसर निकालना था हमें, यानी कि कितनी पेमेंट करी करेंगे जो कि हमारा रेशियो क्या आ जाए two is to one, one lakh. Test भी कर सकते हो इसको, ये देखो टेस्ट करके देखो, यदि आप वन लाख की पेमेंट करते हो तो आपकी असेट्स कितनी हो जाएगी, टू लाख आज, और लाइबिलिटी कितनी हो जाएगी, वन लाख पेमेंट करें तो वन लाख, तो टू इज टू वन आ गया। ऐसे भी टेस्ट हो सकता है। क्लियर हो गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टीन, रीड करता हूं। देखो लिखा है रेशियो ऑफ Current Assets, आपकी Current Assets अभी दे रखी है eight lakh seventy five thousand to current liability three lakh fifty thousand, और Current Ratio दे रखा है हमें two point five is to one. The firm wants to maintain Current Ratio, जैसे अभी पहले करा था ऐसे ही है। हमारा अकाउंटेंट जो है मेंटेन करना चाह रहा है कि हमारा रेशियो क्या हो जाए, टू इज टू वन हो जाए। By purchasing goods on credit, उसमें तो पे ऑफ था, याद करो कि हम लाइबिलिटी को पे ऑफ करें। यहां लिखा है कि हम कोई गुड्स को परचेज करें on credit. Compute amount of goods that should be purchased on credit, हमें वो अमाउंट बताना है कि कितने की क्रेडिट में परचेज करें जिससे कि हमारा रेशियो टू इज टू मेंटेन हो। जो जो चीज गिवन है पहले वो लिख लो। देखो आपको Current Assets दे रखी है, लिख लो कितनी दे रखी है हमें, एट लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो और Current Liability लिख लो जो दे रखी है, कितनी दे रखी है, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, लिखो थ्री लाख फिफ्टी। चलो जी ये, और Current Ratio भी आपको दे रखा है कितना है, two point five is to one. इनको करोगे तो टू पॉइंट फाइव वन बनता है।
इसके अंदर देखो क्वेश्चन में कैसे करेंगे, तीन चीजें आपको गिवन है। रेशियो का हमारे लिए कोई यूज नहीं है। क्यों यूज नहीं है? ये तो अभी बनता है इनका रेशियो। ले कंपनी किस चीज में इंटरेस्टेड है कि जिससे हमारा रेशियो क्या हो जाए टू इज टू वन हो। हम किसी गुड्स को परचेज करते हैं on credit बेसिस, तो यहां पर पहले आप लिखो let the amount of goods purchase on credit equal to X. इतना हमने मान लिया, उस अमाउंट को एक्स मान लिया कि हमने एक्स गुड्स की परचेजिंग करी है, याद रख लो। अब यदि हम ये परचेज करेंगे क्रेडिट में तो क्या फर्क पड़ता है, याद करो Current Assets भी इंक्रीज होगी और करंट लाइबिलिटी भी, क्योंकि आप किस चीज पर परचेज कर रहे हो, कैश में परचेज नहीं कर रहे, क्रेडिट में। जब क्रेडिट में परचेज करते हैं और लाइबिलिटी बढ़ गई आपकी। अच्छा, जब आपके पास गुड्स आएगा यानी कि स्टॉक आएगा तो Current Assets भी बढ़ेगी, तो वो निकालते हैं। अब यानी कि प्लस करेंगे एक्स को। अब जैसे पिछले क्वेश्चन में पेमेंट कर रहे थे तो माइनस कर रहे थे क्योंकि Current Assets डिक्रीज हो रही थी, यहां पर Current Assets इंक्रीज हो रही है। पुट कर दो इसको फार्मूले में, कितना मेंटेन करना चाह रहे हैं, two is to one, two करो, कितना है देखो एट लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड दे रखा है, लिख लो एट लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अभी आपको Current Assets दे रखी है, जब हम ये रेशियो मेंटेन करेंगे तो आपकी असेट्स इंक्रीज होगी क्योंकि आपने परचेज करी है, प्लस कर दो। लाइबिलिटी भी इंक्रीज हो गई, लिखो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड और प्लस करो क्योंकि लाइबिलिटी इंक्रीज है तो एक्स होगा, उस अमाउंट को हमने क्या मान रखा है, एक्स मान रखा है, देखो जो परचेज करा। अब इक्वेशन को सॉल्व करो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो देखो सेवन लाख आ जाएगा, लिख दो सेवन लाख। अब ये जब है तो दोनों से मल्टीप्लाई होगा, ध्यान रखना कहीं गलती करो इसी से, और टू एक्स हो गया ये, तो इसको इससे कर दो वन से, ये तो सेम रहेगा क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करोगे तो उतना ही आएगा, क्लियर है। अब इसके इक्वेशन को सॉल्व कर दो, सेवन लाख को इधर ले जाओ तो माइनस का साइन हो गया, एक्स को इधर ले जाओगे तो प्लस का साइन करो, ये तो two x as it is और माइनस एक्स, ये एट लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड और माइनस करो इसमें से सेवन लाख, तो अल्टीमेट एक्स आ गया कितना, वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। यही तो फाइंड आउट करना था हमें ये कि कितना हम गुड्स परचेज करें क्रेडिट पे जिससे हमारा मेंटेन हो जाए ratio two is to one. Test करना चाहो टेस्ट भी हो जाएगा। देखो वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड की गुड्स परचेज करो, इसमें ऐड करो, कितना बन गया इसमें वन सेवेंटी फाइव करते हो तो नाइन लाख, टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो Current Assets आ गई, ध्यान रखना टेन लाख फिफ्टी। अच्छा करंट लाइबिलिटी भी इंक्रीज है क्योंकि क्रेडिट पे परचेज करा, इसमें वन सेवेंटी फाइव ऐड करो तो फाइव लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, कितना बना था टेन लाख फिफ्टी और फाइव लाख ट्वेंटी फाइव करोगे तो टू इज टू वन आ गया। तो ये आंसर हमारा ठीक है, ऐसे भी टेस्ट कर सकते हैं। तो आज हमारे अब ये थर्टीन तक कंप्लीट हो गए, नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करते हैं। आप यहां तक प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।